Hello, New Lakshya Academy पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं सभी? मेरा मानना है आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और ये तैयारी और भी अच्छी होगी आगे जाके, और जिस क्रम में आप पढ़ रहे हैं उसी क्रम में आप पढ़ते जाएंगे तो कुछ समय बाद आपके पास इतना कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि आपको लगने लगेगा कि हम एक सही दिशा में जा रहे हैं। तो जहां तक हमने ये तीसरा वीडियो हमारा इसके मामले में, इससे पहले हम करा चुके हैं आपको 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, 1781 का एक्ट ऑफ सेटलमेंट, उसके बाद में आता है 1784 का Pitt's India Act. हमने इससे पहले देखा है कि जो 1773 का आपने हम बता चुके हैं आपको उसके बारे में, 1773 रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कंपनी पे नियंत्रित नियंत्रण स्थापित किया गया ब्रिटिश सरकार द्वारा, ब्रिटिश संसद द्वारा, लेकिन उसमें कुछ कमियां रह गई थी। उस कमियों को दूर किया 1781 एक्ट ऑफ सेटलमेंट से। उसके बाद में कल हमने जो वीडियो डाला है, बताया गया उसमें 1781 एक्ट ऑफ सेटलमेंट में बता दिया गया है उसके बारे में क्या क्या था। यहाँ पे थोड़ा सा जो इससे बिंदु जुड़े हैं उसके फिर से चर्चा करेंगे इस बारे में। फिर कुछ कमियां रह जाती हैं, उस कमियों को रह जाने की वजह से फिर ये एक्ट आया आपका 1784 का Pitt's India Act. थोड़ी कमियां रह गई थी 1781 के अधिनियम में, उन कमियों को दूर करने के लिए फिर उसके बाद 1784 का Pitt's India Act आता है। एक्चुअली बात यह है, फिर वहां से ही बात शुरू होती है, ये अभी तीनों जो अधिनियम है जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। जब कंपनी का शासन बढ़ गया, भारतीय क्षेत्रों पे उसने काफी क्षेत्र जीत लिए, तो ब्रिटिश संसद को यह लगने लगा कि अगर कंपनी पर कुछ अपने अंडर नहीं लिया जाएगा, मतलब उसे अपने शासन के अंदर नहीं लाया जाएगा, तो कंपनी अपने आप में ही अलग एक निकाय बन जाएगी जो शायद इंग्लैंड के भविष्य के लिए ठीक ना हो। तो कंपनी पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए सारे एक्ट आए हैं। समझ रहे बच्चों, ये जितने भी एक्ट आए हैं कंपनी पर ब्रिटिश संसद का, ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण स्थापित करने के लिए आए हैं। तो इसमें हम क्रमवार तरीके से देखते हैं। इस जैसा कि एक्टों का नाम है, उस कुछ नाम में भी कुछ छुपा हुआ है, वो बेसिकली आपको जानना जरूरी है। जैसे कि इसमें पिट्स नाम जो जुड़ा हुआ है, ये उस समय तत्कालीन प्रधान प्रधानमंत्री का नाम है, जिनका नाम है विलियम पिट। समझ रहे हो? तो तत्कालीन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विलियम पिट के नाम पर इस अधिनियम का नाम रखा गया है। समझे? तत्कालीन ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे विलियम पिट, उनके नाम पर इसका नाम रखा गया है, इसलिए इसको कहा जाता है सत्रह सौ चौरासी का Pitt's India Act. समझ रहे हैं आप? तो आप जैसे सत्रह सौ तिहत्तर के अधिनियम में जब देखते हैं, मैं थोड़ा सा पहले से शुरू कर रहा हूं, आपकी समझ में आ जाए इसलिए, ठीक है। तो गवर्नर जनरल का पद सृजित किया गया है और बंगाल और मद्रास प्रेसिडेंसी को उसके अंदर किया गया। उसके बाद में सर्वोच्च न्यायालय की भी स्थापना की गई। अगर आप सही से पढ़ रहे हैं तो आपको ये चीज पता चल जाएंगी। तारतम्यता की जरूरत है, रेगुलरिटी की जरूरत है, आप एक दूसरे से चीजें जुड़ी हुई हैं। अगर आप बीच में रुक जाएंगे, कहीं भी फ्लो को अपने को तोड़ेंगे तो आप चीजों को नहीं समझ सकते। यही एक अच्छी पढ़ाई की निशानी है कि आप रेगुलर उसको चीज को देखिए। तो यहाँ पे मैं फिर से बता रहा हूं ध्यान दिलाने के लिए कि सत्रह सौ इक्यासी के जब सत्रह सौ चौहत्तर, अ, तिहत्तर एक्ट के अनुसार सन सत्रह सौ चौहत्तर में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई और बाद में सत्रह सौ इक्यासी में यह कहा गया कि जो गवर्नर जनरल काउंसिल है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं आएगी। थोड़ा थोड़ा बता रहा हूं आपको। तो <clears throat> governor general परिषद यहाँ पे थोड़ा ऐसा लगा कि जैसे उसको ज्यादा अधिकार मिल गए हैं, तो कहीं ना कहीं उन अधिकारों को सीमित करने के लिए और जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी थी, गवर्नर थे, गवर्नर जनरल थे, उन पर सही से अपनी पकड़ बनाने के लिए ये Pitt's India Act आया है। आप जब इसके प्रावधान देखेंगे तो आपकी समझ में अच्छे से वो चीजें आ जाएंगी। तो पहले देखिए इसमें नंबर एक, एक चीज और बता देना चाहता हूं आपको, ये कभी-कभी पेपर में भी आ जाता है। इससे पहले जितने भी अधिनियम आए हैं, दो अधिनियम, उनमें भारत के क्षेत्र को ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकाराधीन, अधिकाराधीन क्षेत्र बोला गया है।
तिहत्तर का अधिनियम हो चाहे इक्यासी का हो, भारत के जो क्षेत्र आता था उनके अंतर्गत क्या बोलते थे उसको? ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत क्षेत्र। ये पहला अधिनियम है, ये पहला अधिनियम है जिसमें कंपनी के अधीन क्षेत्र को ब्रिटेन के अधिकाराधीन क्षेत्र बोला गया है। समझ गए आप? यह पहला अधिनियम है, समझ रहे हैं? इससे पहले, इस एक्ट के आने से पहले भारतीय क्षेत्र को बोला जाता था कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत क्षेत्र, लेकिन यह पहला अधिनियम है जिसके द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन क्षेत्र को ब्रिटेन शासन के अधिकाराधीन, समझ गए ना? इस चीज से ही पता लग रहा होगा, शुरुआत से ही आपको इसका पहली बात, पहले इसके तथ्य से ही आपको पता लग गया होगा कि ये जो एक्ट था कंपनी के शासन को एक तरीके से ब्रिटेन, ब्रिटेन का शासन अपने, शासक जो थे अपने हाथ में लेना चाहते थे और एक कदम बढ़ा दिया पूरी तरीके से। आप देखिए किस तरीके से, इससे पहले जो एक्ट आए थे सत्रह सौ तिहत्तर आया था, सत्रह सौ इक्यासी आया था, इन दोनों में जो क्षेत्र कंपनी का था उसको बोला गया ईस्ट इंडिया कंपनी का क्षेत्र, ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकाराधीन क्षेत्र, वह क्षेत्र जहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी अपना अधिकार चला रही है, राज चला रही है, ठीक है। लेकिन ये सत्रह सौ चौरासी का जो अधिनियम आ जाए, सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स अधिनियम आता है, इसके द्वारा पहली बार उस कंपनी के, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकाराधीन क्षेत्र को क्या बोला गया है? ब्रिटेन शासन के अधिकाराधीन क्षेत्र बोला गया है। मतलब अब ईस्ट इंडिया कंपनी का वो क्षेत्र नहीं है, वो ब्रिटेन का क्षेत्र है। समझ गए? वो ब्रिटेन का क्षेत्र है और वहां पर जो शासन है वो ब्रिटेन का शासन है। क्लियर हो गया ये बात? आगे चलते हैं। क्लियर? एक और इंपॉर्टेंट बात लिखो आगे चल के, नंबर दूसरी इसमें। अभी तक एक निदेशक मंडल होता था। क्या होता था? निदेशक मंडल, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मैंने पढ़ाया है, एक गवर्नर होता था उसमें, ये ब्रिटेन में होता था बच्चों, और इसमें 24 अन्य सदस्य होते थे। ये बात पहले अगर पढ़ाना शुरू करूंगा तो पहले की चीजें शुरू हो जाएंगी, मैं आपको बता रहा हूं। एक निदेशक मंडल होता था, वो रेस्पॉन्सिबल था ब्रिटेन के शासक राजा के प्रति, और निदेशक मंडल देखता था भारत में गवर्नर जनरल को, और आपके जो मद्रास और आपका बंबई प्रेसिडेंसी थी उनके गवर्नर को। समझ गए? समझ में आया नहीं आया? इससे पहले यह था कि एक निदेशक मंडल होता था, उसमें 24 सदस्य होते थे और वह पूरा मंडल कंपनी के कार्य को देखता था। यह था इंग्लैंड में बेशक, लेकिन जितने भी सारे आदेश देने थे यही आदेश पास करता था भारत के लिए। समझ रहे? क्लियर हो गया? चाहे वो व्यापार से संबंधित हो, चाहे वो राजनीतिक मामले हो, कोई भी हो। लेकिन जब कंपनी का क्षेत्र बढ़ गया तो ये जरूरत महसूस की जाने लगी कि कंपनी के व्यापारिक और राजनीतिक मामलों को अलग-अलग कर देना चाहिए, क्योंकि यहां पर कंपनी जो आई थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसका काम सिर्फ व्यापार करना था। क्या था? व्यापार। लेकिन वो यहां पर कब्जा करके शासन भी करने लगे। तो जब ब्रिटेन ने देखा कि यह शासन हमारा होना चाहिए तो उन्होंने इसमें विभाजन कर दिया या इसको दो जगह बांट दिया। आप देखेंगे किस तरीके से। एक तो निदेशक मंडल, यहां पे शुरुआत करेंगे लिखने की इस तरीके से, कंपनी के व्यापारिक और राजनीतिक मामलों को अलग-अलग किया। सबसे महत्वपूर्ण बात है ये, समझ में ना आए तो हम दोबारा बता रहे हैं। शुरुआत में जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई तो उसका काम था यहाँ पर व्यापार करना, लेकिन उन्होंने जब यहाँ की राजनीति में रुचि लेकर के जो उनका मूल उद्देश्य हो गया कि यहाँ पे समय शासन भी करना है, तो वो शासन भी करने लगे। उन्होंने क्षेत्र जीते भारत के। तो जब ये देखा गया कि कंपनी ने बहुत बड़े भूभाग पर कब्जा कर लिया है, तो ब्रिटेन की मंशा थी कि कंपनी इतनी प्रभावशाली ना हो जाए कहीं वो अपने आप में ही एक निकाय अपना बना ले। तो इंग्लैंड के जो शासक वर्ग थे वो चाहते थे कि शासन हमारे अंदर ही होना चाहिए, हमारे अनुसार ही होना चाहिए। तो उन्होंने कंपनी पर किस तरीके से कंपनी को एक तरफ किया और अपनी सरकार चलाई, और उसकी शुरुआत यहां से होती है। आप देखिए, कंपनी के व्यापारिक और राजनीतिक मामलों को अलग-अलग कर दिया। अब तक निदेशक मंडली होता था, वो व्यापारिक मामले भी देख रहा था कंपनी के, और वो राजनीतिक मामले भी देख रहा था। तो जब अलग-अलग किया गया तो दो बोर्डों की स्थापना की गई है, उनको आप देखेंगे। व्यापारिक मामलों के लिए, व्यापारिक मामलों के लिए निदेशक मंडल, इसको तो आप अच्छे से जानते हो, नहीं जानते हो? आपको अच्छे से पढ़ाई करनी होगी, जो चीजें हैं वो आपको देखनी पड़ेंगी, आपको रेगुलरिटी में रहना पड़ेगा। चीजें तब समझ में आती हैं अच्छे से जब हम चीजों को एक रेगुलरिटी में रख करके सही तरीके से हम अध्ययन करते हैं। तो व्यापारिक मामलों के लिए कौन था? निदेशक मंडल। और राजनीतिक मामलों के लिए गवर्नर जनरल तो बेटा भारत में था। मैं बताऊं आपको, पहले ही मैंने बता दिया था, ये निदेशक मंडल जो था ये आपका ब्रिटेन में स्थित था, ठीक है। और भारत में थे गवर्नर जनरल, गवर्नर, क्योंकि गवर्नर जनरल तो कलकत्ता में था, गवर्नर आपके मद्रास में थे और बम्बई में थे। और तिहत्तर के एक्ट के अनुसार कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अंदर दोनों प्रेसिडेंसी को रख दिया गया था। ये जो बात चल रही है ये इंग्लैंड की हो रही है। वहां पर जा जो था वो निदेशक मंडल था। निदेशक मंडल जो था, निदेशक मंडल जो था निदेशक मंडल जो था वह कंपनी के व्यापारिक और राजनीतिक दोनों मामले देखता था। तो जब कंपनी का अधिकार क्षेत्र ज्यादा बढ़ गया है, मैं दोबारा से बता रहा हूं, जब कंपनी का अधिकार क्षेत्र, जब वो सारे क्षेत्र उसने जीत लिए, तो ब्रिटेन की जो शासक वर्ग था उसको ये डर हो गया कि कहीं कंपनी इतनी प्रभावशाली ना हो जाए कि वह अपने आप में ही एक बड़ा निकाय बन जाए। समझ रहे हो? तो जब, जब बड़ा निकाय बन जाएगी तो अपने हिसाब से शासन क-, वो करेगी, शासन करेगी, व्यापार करेगी, तो इंग्लैंड को नुकसान हो जाएगा। तो कंपनी पर स्वामित्व स्थापित करने के लिए, कब्जा करने के लिए इंडिया पर, भारत पर, ब्रिटेन के संसद ने यह कहा कि इनके राजनीतिक और व्यापारिक मामले दोनों को अलग-अलग कर दिया जाए। कंपनी बिजनेस करेगी तो उसके लिए कौन होगा? निदेशक मंडल। कौन होगा? निदेशक मंडल देखेगा। और यदि कंपनी राजनीतिक मामलों को कौन देखेगा? अब उसके लिए लिखवा रहा हूं, राजनीतिक मामलों के लिए नियंत्रक मंडल, ठीक है, इंग्लिश में लिख लो, इसको बोलते थे board of directors, board of directors. और नियंत्रक मंडल के लिए बोलते थे बोर्ड ऑफ कंट्रोल। लिख लो बच्चों, मैं दोबारा समझा दूंगा। ये उन्हीं के चल रहा है। अब इसमें मैं बता रहा हूं, फिर से समझा रहा हूं, बहुत ही आसान है अगर मेरे हिसाब से आप मेरे अनुसार समझोगे तो। पहले तो मैंने आपके लिए फिर बता रहा हूं कि ये एक हिस्ट्री भी है, क्योंकि पास्ट की बातें हैं तो हिस्ट्री का भाग भी है एक तरीके से। ये पॉलिटी का भी एक भाग है, क्योंकि पॉलिटी को समझने के लिए हमें संविधान की जरूरत होती है, और फिर संविधान को समझने के लिए हमें घटनाओं की जरूरत है, तब हम संविधान को अच्छे से समझ सकते हैं। इन-, इसलिए इनका बहुत बड़ा महत्व है। अगर जीवन में कोई आपको बड़ा लक्ष्य पाना है तो चीजों को गहराई से समझना पड़ेगा।
नहीं तो होगा ये कि आपकी जो चीजें हैं वो सर से ऊपर निकल जाएंगी। तो उस चीजों को समझने के लिए आपको जो, जो हर विषय पे पढ़ाया जा रहा है उसको आप सही से देखिए। तो यहां पर मैं बता रहा हूं, कंपनी का जो व्यापारिक मामले थे, व्यापार करने के लिए आई थी कंपनी यहां पर, लेकिन कंपनी ने जो क्षेत्र जीता तो ब्रिटेन के शासक वर्ग को यह अंदेशा हो गया कि कंपनी एक बहुत तगड़ा निकाय हो जाएगी, तो इस पे कंट्रोल होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर कंपनी अपने आप में बहुत बड़ा निकाय हो गई तो इसमें इंग्लैंड का नुकसान होता। तो कंपनी पर स्वामित्व प्राप्त करने के लिए, कंपनी पर पूर्णतः कंट्रोल करने के लिए ये अधिनियम आया है। इसमें सबसे पहली बार अगर ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में कि वह कौन सा अधिनियम है जिसके तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र को पहली बार ब्रिटेन का अधिकाराधीन क्षेत्र बोला गया है, तो इसका आंसर है आपका Pitt's India Act 1784। दूसरी बात, कंपनी के राजनीतिक और व्यापारिक मामलों को अलग-अलग कर दिया गया। राजनीतिक मामलों के लिए और व्यापार, व्यापारिक मामलों के लिए आपका निदेशक मंडल था और राजनीतिक मामलों के लिए आपका नियंत्रक मंडल, मंडल था, जिसका मतलब है बोर्ड ऑफ कंट्रोल।
ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी उसका क्षेत्र हटा के ब्रिटेन से राज करेगा ना सर सारा।
हाँ, ये उसकी शुरुआत हो रही है। अब धीरे-धीरे करके हम ये भारत पर शासन जो किया है अंग्रेजों ने, उसकी ओर तरफ बढ़ रहे हैं पूर्णतः। अब तक कंपनी का शासन था, अब इसके तहत भारत पर अंग्रेजों का शासन स्थापित होने जा रहा है। कैसे हुआ ये चीजें आप देखेंगे। तो यहां पर आप ये देखिए, अब नियंत्रक मंडल का जो स्ट्रक्चर था, क्या था नियंत्रक मंडल, नया बना। निदेशक मंडल आपको मैंने पहले बता दिया है। अब नियंत्रक मंडल जो था क्या था, लिखो। यह छह सदस्य, छह सदस्य ही, यह छह सदस्य ही निकाय था। निकाय का मतलब होता है सिस्टम, समझ गए। इस नियंत्रक मंडल में कितने सदस्य होते थे? छह सदस्य होते थे। कौन कौन होते थे देख लो। एक सदस्य, छह में से एक सदस्य जो था चांसलर ऑफ एक्सचेकर, लिखिए। अब ये थोड़ा सा चांसलर ऑफ एक्सचेकर क्या है इसको समझाऊं। ये राजकोष से संबंधित है। किससे संबंधित है? जो राजकोष के चांसलर होते थे वो ये थे, समझ रहे ना? ब्रिटेन शासन के शासक के जो राजकोष के चांसलर होते थे वो इसके एक सदस्य वहां से चुना गया था। अब आगे दूसरा है, चार सदस्य प्रीवी काउंसिल से, और तीसरा था एक सदस्य, चार एक पांच हो गए। छठा सदस्य क्या था? छठा सदस्य था भारत सचिव। ये बहुत आगे तक चलेगा, आप देखना इसको, इसको मैं डिफाइन बहुत आता है। ये क्या था भारत सचिव, ये क्लियर होगी बच्चों? ये छह, छह जो सदस्य थे वे कैसे थे, आपको क्लियर होगी बात? छह सदस्य जो थे आपके, छह सदस्य जो थे किसके थे? नियंत्रक मंडल के। किसके थे? नियंत्रक मंडल के। एक नया मंडल अलग किया गया और किस बोर्ड ऑफ कंट्रोल, कंट्रोल करने से ही आपको पता लग जाएगा ना कि ये क्या चीज है। कंट्रोल का मतलब है नियंत्रण करना, नियंत्रण करना किसी चीज पर, कब्जा कर लेना। तो ये बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बोर्ड था। इसमें ये छह सदस्य जो थे ना, ये नॉर्मल आदमी नहीं थे, ये ब्रिटेन शासन के बहुत ही बड़े-बड़े संसद के, और जैसे मैंने कहा ना एक सदस्य चांसलर ऑफ एक्सचेकर, ये जो राजकोष का जो चांसलर था उसके यहां से एक सदस्य होता, समझ गए? और ये चार सदस्य प्रीवी काउंसिल के और एक सदस्य भारत सचिव। तो ये ब्रिटेन जो संसद थी ना, ये उसके बहुत बड़े नामी लोग थे, समझ गए आप इस बात को? तो ये निदेशक मंडल से भी ज्यादा बड़ा बोर्ड था जो पूरी कंपनी को कंट्रोल करने वाला था। और ये किसका प्रतिनिधित्व कर रहा था? ब्रिटेन संसद का। ब्रिटेन और संसद से ऊपर कौन था? वो ब्रिटेन का शासक। तो ये उसको रिप्रेजेंट कर रहे थे लोग। इसलिए जो मैंने बोला है ना आपको पहले, सबसे पहली बार, कि ये पहला अधिनियम है ऐसा जिसमें कंपनी के शासन को ब्रिटेन के अधिकाराधीन क्षेत्र बोला गया है। क्यों बोला गया, आप देख रहे होगे इस चीज को, क्योंकि एक तरीके से ब्रिटेन ने अपना शासन चलाया है कंपनी को एक तरह से करके, समझ गए आप? ये ये भारत जो सचिव है, ये ये संसद का सदस्य होता था ब्रिटिश पार्लियामेंट का, और ये एक तरीके से मंत्री होता था, मंत्री परिषद का एक सदस्य था। जैसे हमारे यहाँ मंत्री परिषद नहीं होती, गृह मंत्री होता है, रक्षा मंत्री होता है, विदेश मंत्री होता है, प्रधानमंत्री होता है, ऐसे ही उस समय की तत्कालीन जो ब्रिटेन की संसद थी उसका ही एक सदस्य था, और मंत्री परिषद जो थी उसका एक सदस्य था। भाई मंत्री परिषद बाद में, पहले कोई भी आदमी संसद का सदस्य बनता नहीं बनता, तो ये दो तरीके से आ, जा, आ जाता है। ये संसद का भी सदस्य था और ये उसकी मंत्री परिषद का भी सदस्य था। नींद आ रही है? <laughs> समझ गए? चीज क्लियर हुई नहीं हुई? तो ये ये कभी कभी क्वेश्चन आता है, ये भारत सचिव कौन था आप बता दोगे? कौन था ये भारत सचिव उस समय, कौन बना है? ठीक है, तो आगे चले, नोट कर लो।
उनका बनाना पार्ट
एक्चुअली ऐसा है कि ये पहला जो भारत सचिव ये था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आदमी, एक से एक तरीके से यही इस कंपनी को बोर्ड ऑफ कंट्रोल का एक तरीके से ये मालिक, समझ गए? तो ये जो भारत सचिव था पहले ये संसद सदस्य भी था ब्रिटिश पार्लियामेंट का, और जो मंत्री परिषद थी उसका भी सदस्य था। तो ये एक मंत्री परिषदीय सदस्य है, समझ गए ना? क्लियर होगी बात? तो अब आप यहाँ धीरे धीरे चीजें समझ में आएंगी। मेरा ऐसा मानना है, मैं मानना विश्वास है मेरा ऐसा कि ये क्लासें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। जैसे आप पहले एक दो तीन पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते हैं, फिर दो दूनी चार पढ़ते हैं, दो दो तिया छह पढ़ते हैं, टू थ्री या सिक्स पढ़ते हैं, आगे जाके सोलह सत्रह अठारह के भी आते हैं। तो ये सीखोगे पहले या ये सीखोगे पहले? पहले ये सीखोगे। अगर इस पे पहुंचा दिया जाएगा तो आपको कुछ नहीं आ पाएगा। तो ये एक दूसरे से जुड़े हुए एक्ट हैं, एक दूसरे एक दूसरे से इनकी बातें जुड़ी हुई हैं, इसलिए ये पहले हमने आपको सत्रह सौ तिहत्तर पढ़ाया, उसके बाद में सत्रह सौ इक्यासी पढ़ाया, उसके बाद में आपको सत्रह सौ चौरासी पढ़ा रहे हैं। तो अगर आप क्रम से रोजाना देखोगे, मिस नहीं करोगे इस चीज को, तो एक बहुत बड़ा मजा आएगा, क्योंकि चीजें समझ में आएंगे। अगर आप बीच में से छोड़ दोगे तो आपका पहले वाला भी बेकार हो जाएगा और वो तो आपका आएगा ही नहीं। तो इसलिए प्लीज चीजों को रोजाना अच्छे से समझते रहें। तो अब इसमें क्या है, इसके बाद चलते हैं। अब देखो एक डायग्राम से चीजें समझ में आएंगी। अब क्या हो गया था, अब स्ट्रक्चर ऐसी हो गई थी, ये चीज अब आपको क्लियर हो जाएगी और ज्यादा। ब्रिटेन की संसद, और इस संसद का पार्ट मान लो या मालिक मान लो, इसके ऊपर बैठा था ब्रिटेन का राजा। कौन बैठा था? क्यों? ब्रिटेन का राजा। समझ गए? समझो ये चीजें अब क्लियर हो जाएगी तुम्हारी। सत्रह सौ चौरासी के तहत जो व्यवस्था की गई है वो इस तरीके से होती है थोड़ा सा। फिर आता है नियंत्रक मंडल। क्या आता है? नियंत्रक मंडल। उसके बाद में फिर आता है आपका निदेशक मंडल। भाई इससे ज्यादा और विस्तार से पढ़ाना, मेहनत पूरी की जा रही है कि आपको चीजें समझ में आए। समझ गए? इसको इंग्लिश में ले, लेना चाहो तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था ये, इसको इंग्लिश में लिखना चाहो तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। इसको आप पहले अच्छे से अच्छे तरीके से समझ चुके हो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को आप। क्लियर हुआ नहीं हुआ? पहले किया, कई बार क्लियर कराया जो करा दिया इसको। तो ये व्यवस्था ऐसे थी। अब ये निदेशक मंडल जो था इस ये देखता था किसको? गवर्नर जनरल और अन्य गवर्नर। इस डायग्राम से इस एक्ट की सारी बातें क्लियर हो जाती हैं। आप अच्छे से बना लें, थोड़ा सा नोट जब तैयार करें तो इसको अच्छे से बना लें आप। इसमें अब तक मैंने पढ़ाया इसी लाइन में क्लियर है। पहले होता था निदेशक मंडल, चौबीस सदस्य होता था, पहले बता चुके हैं हम इसके बारे में। फिर ये दोनों अलग-अलग कर दिए गए। इसका मामला था राजनीतिक और ये था व्यापारिक। ब्रिटेन की संसद किसको देखती थी? नियंत्रक मंडल को। नियंत्रक मंडल किसको कंट्रोल करता था? निदेशक मंडल को। और निदेशक मंडल किसको कंट्रोल करता था? गवर्नर जनरल और गवर्नर को। कुछ मामलों में ये इससे भी डायरेक्ट जुड़ा हुआ था।
डायरेक्ट नियंत्रक मंडल किसको आदेश करता था, कर सकता था? गवर्नर जनरल और गवर्नर को किसके मामलों में? राजनीतिक मामलों में, समझ रहे हो ना? राजनीतिक मामलों में सीधा इसको कर सकता था नियंत्रण, और व्यापारिक मामलों में ये इसको डिसीजन देना, फिर ये इसके पास आ जाना। और गवर्नर जनरल आप जानते हो कलकत्ता में होता था, और, और गवर्नर होते थे कहां पे? बंबई और मद्रास में। क्लियर होगी ये चीजें? चलो आगे चलते हैं। दूसरी बात यह है, इस अधिनियम के तहत आपको यह पता है 1773 में जब गवर्नर जनरल काउंसिल बनाई तो उसमें कितने सदस्य थे बताइए? कितने सदस्य थे? चार सदस्य थे और एक गवर्नर जनरल था। पढ़ते नहीं हो इसका मतलब। <laughs> सत्रह सौ चौरासी Pitt's India Act के तहत, Pitt's India Act के तहत गवर्नर जनरल परिषद में सदस्यों की संख्या चार से कम करके तीन कर दी गई। क्लियर हो गई बात? चार सदस्य होते थे, उनकी संख्या चार से घटा करके कितनी कर दी गई? तीन कर दी गई। आगे लिखिए, प्रांतीय, यहां प्रांत से मतलब है बंबई और मद्रास। क्या मतलब है? बंबई और मद्रास। प्रांतीय गवर्नर परिषदों में, प्रांतीय गवर्नर परिषदों में सदस्यों की संख्या संख्या भी चार से तीन कर दी गई।
ये सारी चीज किताब में लिखी है आपकी, कहीं से भी कोई किताब आप लोगे, मैं आप बता रहा हूं, टीचर का इंपॉर्टेंस जानिए क्या है। लेकिन किसी किताब से आप उतना ही समझ सकते हैं जितना आप खुद किताब से समझें। सही बात है, गलत नहीं है। आप कोई भी किताब पढ़ रहे हैं और वहां पर कोई चीज आपको समझ में नहीं आती है तो किताब आपको बोल करके नहीं बता सकती कि ऐसा सुनो, ये ऐसा है। ये दिक्टो बातें सब उस किताब में लिखी हुई हैं, हर किताब में, लेकिन उसको समझना किस तरीके से है वो टीचर का काम है, अध्यापक का काम है। किस तरीके से वो दिमाग में बिठाना है, मतलब समझने का मतलब होता है दिमाग में बिठाना, इसको कहते हैं एक समझ बनाना। जब आप क्वेश्चन लिखोगे, कहीं किसी क्वेश्चन का आंसर दोगे, तो अगर आप उस पर समझ बना चुके हो तो आप उसका आंसर आसानी से दे दोगे। जब हम किसी इंसान को अच्छे से जानते हैं तो उसके बारे में सब कुछ बता देते हैं। कोई मित्र है आपका, मान के चलिए, आप उसको बहुत दिनों से जानते हैं, तो कोई उस, उसके बारे में आपसे पूछे तो आप झट से बता दोगे, यार मेरा लंगोटिया यार है, मैं तो उसके बारे में ऐसे ही बता दूंगा, क्योंकि उसके प्रति आपने एक समझ बना ली है। इसी प्रकार से इसमें भी एक, अगर आपकी एक समझ बन गई है तो आप उसका उत्तर दे दोगे। अगर ये समझ विकसित नहीं हुई है तो आप उत्तर नहीं दे पाओगे। तो यहां चीज को इस तरीके से समझ लीजिए, प्रांतीय गवर्नर का मतलब है बंबई और मद्रास। आपको ये विदित होगा ही, पहले बता, बता दिया इसके बारे में कि गवर्नर जनरल परिषद बनाई गई थी। बंबई में एक गवर्नर होता था, एक गवर्नर मद्रास में होता था। गवर्नर जनरल जो काउंसिल थी, परिषद थी, उसमें गवर्नर जनरल होता था, चार सदस्य होते थे। तो पहले वो जो चार थे वो तीन कर दिए गए, किस एक्ट के तहत? इस एक्ट के तहत। दूसरी बात, जो बंबई और मद्रास की जो प्रेसिडेंसी थी, मतलब उनमें गवर्नर होता था, उनकी भी गवर्नर परिषद थी, उसमें भी चार सदस्य थे। कितने सदस्य थे? चार। उनको भी घटाकर कितना कर दिया गया? तीन। नोट कर लीजिए। इसके बाद में देखिए यहां पर एक और बात आती है, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार देखा गया है, आ गया है, तो ये लिखवाना बहुत जरूरी है। यहां पे लिखा जाता है निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल।
के सदस्यों को वेतन, फ्री में काम करेगा कोई? उनको पैसा भी चाहिए ना, काम जो कर रहे हैं। तो निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल के सदस्यों को वेतन, लूट लो भारत को जितना लूटना चाहो, ये थी इनकी कंडीशन। निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल के सदस्यों को वेतन भारतीय राजस्व निधि, भारतीय राजस्व निधि से दिया जाना सुनिश्चित किया गया। क्लियर बात हो गई? कौन कौन थे? निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल के जो भी सदस्य थे उनको जो वेतन दिया जाएगा वो कहां से दिया जाएगा? भारतीय राजस्व निधि से दिया जाएगा। अब ये जितने भी सदस्य हैं, कोई छोटे मोटे सदस्य तो नहीं है, जितना भी इनका उस समय वेतन मान था सब भारतीय निधि से दिया जाना तय किया गया। समझ गए? क्लियर होगी बात? आगे चलते हैं। दूसरा एक और बात सुन लो, आपको पता है जो कम कंपनी का जो भारत में शासन देख रहा था वो गवर्नर जनरल था। कौन था? कलकत्ता को हेड बनाया गया, उसको हेड इसमें भी रखा गया। तो जब यहां पर जो व्यवस्था थी, लड़ाइयां होती रहती थी, जो देसी राजा थे और जो छोटे राजा थे, बड़े राजा थे और कंपनी थी, सब अपने अपने क्षेत्र में विस्तार चाहते थे। तो लड़ाइयां चलती रहती थी, होती रहती थी। आपने कुछ मैंने पहले बता दिए बक्सर की, आपको प्लासी की, बहुत सारे युद्ध पढ़ोगे आप, मैसूर युद्ध पढ़ोगे, ये पढ़ोगे, बहुत सारी हिस्ट्री में जाकर के जब हिस्ट्री में पढ़ोगे तो आपको वहां क्लियर हो जाएंगी चीजें। तो इसमें ये प्रावधान किया, अब गवर्नर जनरल था उस समय, तो गवर्नर जनरल भी अपने हिसाब से ये आदेश देता था कि कहां आपको लड़ना है, कहां आपको नहीं लड़ना है। ये किसका अधिकार था? गवर्नर जनरल का। लेकिन इस अधिनियम से उस अधिकार को समाप्त किया गया और किसके पास अधिकार चला गया? वो ब्रिटेन संसद के पास। ब्रिटेन संसद किसके अंडर काम करती थी? ब्रिटेन के राजा के अंदर। समझ रहे हो? तो ये इसमें लिख लीजिए, गवर्नर गवर्नर जनरल परिषद को गवर्नर जनरल परिषद को यह आदेशित किया गया कि वह स्थानीय राजाओं से युद्ध या संधि की अनुमति ब्रिटिश भी लिखते हैं, ब्रिटेन भी लिखते हैं, ब्रिटिश सम्राट से लेगी। समझ में आ गया नहीं यार, क्लियर हो गया? अब गवर्नर जनरल परिषद को या गवर्नर जनरल को किसी से लड़ाई करना है या संधि करनी है तो उसे किससे इसकी अनुमति लेनी पड़ेगी? ब्रिटिश राजा से। और ब्रिटिश, ये ब्रिटिश राजा किसके आ, मतलब किसको आदेश करेगा? नियंत्रक मंडल को। ठीक है, तो ये आपको जितना भी अब देख रहे हैं आप, पहले युद्ध का कोई भी डिसीजन लेना था इस एक्ट से पहले तो गवर्नर जनरल अपने आप लेता था, लेकिन उस डिसीजन को भी थोड़ा हटाया गया और इसमें यह प्रावधान किया कि गवर्नर जनरल परिषद अगर किसी राजा से युद्ध करेगा या उससे संधि करेगा तो इसकी अनुमति जो आपको ब्रिटेन के सब रा, राजा से लेनी पड़ेगी, और ऐसा इसमें प्रावधान किया गया। नोट कर लीजिए। अब आगे लिखिए इसमें, अब लिखिए अगला, इंग्लैंड में मतलब ब्रिटेन में, इंग्लैंड में एक कोर्ट की स्थापना की गई। ये बातें हैं ना, ये जो जितनी बातें मैंने बताई हैं आपको, यही क्वेश्चन के रूप में आ जाती हैं। कैसे आ जाती हैं? अभी पहले जो लिखवाया गया है यही क्वेश्चन आपसे कर दिया जाए एग्जाम में।
कि गवर्नर जनरल परिषद को भारत किसी स्थानीय राजा से युद्ध करना या संधि करना की अनुमति ब्रिटिश राजा से लेनी अनिवार्य कर दी गई, ये किस अधिनियम के तहत किया गया? तो आपका आंसर क्या होगा? सत्रह सौ चौरासी का Pitt's India Act के तहत। या ये आ जाए, चलो बाद में भी थोड़ा इसको पूरा हो जाने देते, पूरा क्वेश्चन के बारे में आपको बताएंगे। तो इंग्लैंड में एक कोर्ट की स्थापना की गई। अब ये स्थापना कोर्ट की क्यों की गई है आप देखिए, जिसमें कंपनी के उन कर्मचारियों पर मुकदमा चलाया जा सके जिन्होंने ब्रिटिश कानून के अनुसार अनुसार गबन या घोटाला किया है या भ्रष्टा भ्रष्टाचार किया है। इसमें गबन घोटाला ये उस समय और कुछ नहीं है, समझ गए आप? इस चीज को समझ लीजिए। जब ये ब्रिटेन ने सब कुछ अपने हाथ में ले लिया है, कैसे कैसे ले लिया है आपको पता चल गया है। ब्रिटेन का शासक वर्ग इस पर पूरी तरह से कब्जा करना चाहता था कंपनी के उस पर, और कब्जा किया भी। जन आप जब अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम पढ़ेंगे, जो महारानी की घोषणा होती है उसमें आगे जाकर के, तो उसमें रानी पूरी तरह से इस बात को घोषित कर देती हैं कि ये जो क्षेत्र है ब्रिटिश राजा का क्षेत्र है, ब्रिटेन का अधिकाराधीन क्षेत्र है, ये पूरी तरह से बोल देती है। तो उस स्थिति की तरफ हम धीरे धीरे, और ये बहुत बड़ा कदम है Pitt's India Act जो है, कंपनी के शासन को हटा करके उस पर ब्रिटेन का शासन स्थापन, स्था, स्थापना के लिए ये एक महत्वपूर्ण कदम था। अब इसमें ये जो नियम मैं लिखवा रहा हूं, जो ये इसका एक फैक्ट लिखवा रहा हूं, वो ये है कि इस इंग्लैंड में कोर्ट की स्थापना की गई। उस कोर्ट का जो मतलब था, मीनिंग था, वो ये था कि अगर किसी कंपनी के कर्मचारी ने इंग्लैंड के कानून के अनुसार काम नहीं किया है, जो वहां का पार्लियामेंट कानून बनाया, क्या घोटाला कर दिया है, गबन कर दिया है, तो उसकी नजरों में वो करप्ट अधिकारी हो गया, तो उस पर मुकदमा चलाया जा सके। क्या किया जा सके, उस पर
मुकदमा चलाया जा सकेगा।
चलाया जा सके, ये बात इसमें लिखवा दी गई। क्लियर हो गया? सत, आप जब सत्रह सौ इक्यासी, सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट पढ़ रहे थे तो उसमें ये भी आया था, मैंने बताया था उसमें, फिर से वीडियो देख लेंगे लास्ट में, कि कंपनी के कर्मचारियों पर उपहार या भेंट लेने पर प्रतिबंध लगाया गया इंडिया वालों राजाओं से। ये एक ऐसा दूसरा अधिनियम है, इसमें पुनः वो रोक लगाई गई है कि आप किसी देसी राजा से उपहार या भेंट नहीं ले सकते। तो जितने भी इसके प्रावधान हैं आपकी समझ में आगे होंगे अच्छे से। मैं एक बार इसका रिवीजन कर देता हूं दोबारा से जल्दी जल्दी पांच मिनट के अंदर,
बस सर एक ही है।
ठीक है। सत्रह सौ चौरासी, अब फिर एक बार जो बच्चे नहीं देख पाए हैं वो एक बार से और देख लो इसको अच्छे से, मैं लास्ट में इसका कंक्लूजन निकाल रहा हूँ। सत्रह सौ चौरासी का Pitt's India Act, इसका Pitt's India Act नाम क्यों रखा गया? उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री विलियम पिट थे, इसलिए उनके नाम पर इसका नाम रखा गया है Pitt's India Act, मतलब पिट का एक्ट है ये, समझ गए ना। तत्कालीन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विलियम पिट के नाम पर इस अधिनियम का नाम रखा गया है। आगे देखिए, ये पहला ऐसा अधिनियम है, इससे पहले जितने अधिनियम अधिनियम आए थे, दो अधिनियम जो विशेष तौर पे आए हैं, उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकाराधीन क्षेत्र बोला गया है, जो भारत में कंपनी ने जीत लिया था। लेकिन ये पहला अधिनियम है ऐसा, ये क्वेश्चन आ जाता है, अभी मैंने इस चर्चा की है थोड़ी देर पहले। यह पहला ऐसा अधिनियम है जिसमें कंपनी के अधिकाराधीन क्षेत्र को बोलने के बजाय उसको बोला गया है ब्रिटेन के अधिकाराधीन क्षेत्र। समझ गए? क्लियर। आगे चलते हैं। कंपनी पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए इसमें दो मंडलों की स्थापना की गई। पहला तो पहले से ही मौजूद था निदेशक मंडल, उसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं। दूसरा था बना दिया गया नियंत्रक मंडल, जिसको बोर्ड ऑफ कंट्रोल कहते हैं। वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था, ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल हो गया। आगे जाके और देख लेंगे इसे। व्यापारिक मामलों के लिए बनाया गया निदेशक मंडल जो पहले से ही था, उसको व्यापारिक मामलों की दी गई ज़िम्मेदारी, और राजनीतिक मामलों के लिए क्या बना दिया गया? नियंत्रक मंडल, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। नियंत्रक मंडल में कितने सदस्य थे? छह सदस्य थे। ये छह सदस्य एक निकाय था, सिस्टम था। या निकाय का मतलब होता है सिस्टम, बॉडी, कोई भी। अब कैसे कैसे थे आप ये देखिए। छह सदस्य नियंत्रक मंडल की जो एक रूपरेखा थी वो किस तरीके थी? उन छह सदस्यों में से एक सदस्य चांसलर ऑफ एक्सचेकर था। ये जो होते थे ये राजकोष से संबंधित थे। चार सदस्य प्रीवी काउंसिल के होते थे और तीसरे नंबर पे एक सदस्य भारतीय सचिव होता था। तो ये कितने हो गए? एक, चार, पांच और एक, छह। ये बारह सचिव जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसी का सब कुछ बोलबाला था इस पूरे मंडल पे। आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं। ये ब्रिटेन के संसद का एक सदस्य था और ये जो मंत्री परिषद थी वहां की सरकार की, उसका भी एक सदस्य था। इसका नाम बोला गया भारत सचिव। समझ गए? आगे चलते हैं। आप इस चीज को यहां देख सकते हैं दोबारा से। ब्रिटेन का राजा, उसके नीचे ब्रिटेन की संसद, संसद कार्य, संसद आदेश किसको देगा? नियंत्रक मंडल को। नियंत्रक मंडल आदेश किसको देगा? निदेशक मंडल को। और निदेशक मंडल किसको आदेश करेगी? गवर्नर जनरल और गवर्न, गवर्नर को। गवर्नर जनरल होता था भारत में एक और दो गवर्नर थे। अब यहाँ और इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा समझ लेते हैं। अगर राजनीतिक मामले हैं, कैसे सीधे? तो राजनीतिक मामलों को सीधा हैंडल करेगा नियंत्रक मंडल से सीधा यहां जाएंगे, क्योंकि ये लोग ये लोग फील्ड में थे जहां शासन हो रहा था। समझ गए ना? ये भारत में थे, कहां पे थे ये लोग? इंडिया में। और ये लोग सब कहां थे? इंग्लैंड में। क्लियर हो जाएगी। ऐसे क्लियर हो रहा है कि जैसे मक्खन, अब कोई दिक्कत है तो बताओ। बस किताब जब पढ़ोगे आपको यही समझ में नहीं आएगा कि चीजें कहाँ कहाँ हो रही हैं, लेकिन जब टीचर पढ़ाता है तो वो चीजें क्लियर हो जाती हैं। तो ये चीजें क्लियर हो रही, ये सारी जो जितनी भी रूपरेखा कहाँ हो रही है, इंग्लैंड में, और ये कहाँ हो रहा है, भारत में। समझ गए, क्लियर हो गया। तो अब राजनीतिक मामले तो सीधा किसको करते थे, इसको हैंडल, और व्यापारिक मामले तो ये लोग किसको हैंडल करते, व्यापार, इसको निदेशक मंडल, और निदेशक मंडल किसको हैंडल करता था फिर, गवर्नर जनरल परिषद को, ठीक है, और गवर्नर को। क्लियर हो गया। इसके बाद में चलते हैं आगे। सत्रह सौ चौरासी Pitt's India जो एक्ट है उसमें एक और महत्वपूर्ण परिवर्तन यह है कि जो गवर्नर जनरल परिषद में जो कितने सदस्य थे, चार, उन्हें कम करके कितना कर दिया गया, तीन। यही प्रांतों में किया गया। प्रांत थे हमारे यहाँ उस समय दो, सत्रह सौ चौरासी के समय की बात करें, कौन से, मद्रास और मुंबई। तो उसके में गवर्नर परिषद थे, उनके में भी चार सदस्य थे इस एक्ट से पहले, उनको भी कम कर दिया, कितना कर दिया गया, तीन कर दिया। अच्छा, इसके बाद में आप देखिए, गवर्नर जनरल परिषद को यह आदेशित किया गया कि, गवर्नर जनरल परिषद को यह आदेशित किया गया कि अगर उसे किसी से युद्ध करना है या किसी से संधि करनी है तो इसकी अनुमति उसे किससे लेनी पड़ेगी, ब्रिटेन के राजा से, सम्राट से। ठीक है, आगे चलते हैं। इंग्लैंड में एक कोर्ट की स्थापना की गई। क्या की गई? कोर्ट की स्थापना की। इस कोर्ट का मतलब क्या था? इस कोर्ट का मतलब था कोई भी कर्मचारी, कंपनी का कर्मचारी कंपनी इंग्लैंड के विरुद्ध कोई काम ना कर पाए। भारत के विरुद्ध तो उन्होंने सब कुछ किया है, लूटा है भारत को, लेकिन वो कम, कंपनी का कर्मचारी कोई भी इंग्लैंड के प्रति गलत काम ना कर पाए। तो यदि कोई कर्मचारी इंग्लैंड के विधि विधान के अनुसार गबन या घोटाला या और कोई गलत कार्य करता तो उस पर एक कोर्ट में केस चल सकता था। तो एक बाध्यता हो गई ना ये, तो कोई भी कर्मचारी गलत कार्य ना करे। ठीक है, इसके बाद में एक चीज और रह गई है, वो चीज और नोट कर लो। जो सा भी क्रम आपका आ रहा है आप उसी क्रम पे नोट कर लें। ठीक है, इसमें यह था कि यदि प्रांतीय परिषद, प्रांतीय गवर्नर परिषद केंद्रीय कानून का उल्लंघन उल्लंघन करती है तो गवर्नर जनरल, केंद्रीय कानून का उल्लंघन करती हैं तो गवर्नर जनरल उस प्रांतीय गवर्नर परिषद को बर्खास्त कर सकता था। समझ गए? केंद्रीय कानून था मतलब संसद का, समझ गए? अगर कोई गवर्नर जनरल परिषद को यह पता लग गया कि ये कानून है, विधि विधान है और इसका उल्लंघन किया गया है किसी भी प्रेसिडेंसी को, मद्रास ने किया, बम्बई ने किया, तो गवर्नर जनरल उस पूरी परिषद को ही बर्खास्त कर सकता था, ये उसे अधिकार दिया गया। यहां पर क्लियर हो गया? तो ये चीजें पूरी तरह से क्लियर करा दी है जितनी भी हैं। मेरा आपसे यही निवेदन है कि प्रत्येक क्लास को अच्छे से समझिए और क्लास को छोड़िए मत, क्योंकि जब एक चीज छूट जाती है तो आपको समझ में नहीं आती। तो सही समझने के लिए तारतम्य और ये लगातार प्रयास की जरूरत होती है, वो बनाए रखिए। शत प्रतिशत आपकी समझ में आ जाएगा बिल्कुल। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी विचार के साथ कि आप अच्छे से मेहनत करेंगे और अपने लक्ष्य में कामयाब होंगे। जय हिंद।